आप सभी को राज बहादुर सिंह का नमस्कार। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है pour plan. जब आप अपने साइड में कभी भी मास कंक्रीट करते हैं या मास कंक्रीट आती है तो आप लोगों को क्या करना चाहिए, कैसे प्लान करना चाहिए, किन किन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए ताकि जो हम एक टाइम फिक्स करते हैं उसके अकॉर्डिंग हमारा पोर क्वालिटी एंड सेफ्टी के साथ कंप्लीट होना चाहिए। तो दोस्तों, हम सबसे पहले आप, आपको pour plan के बारे में बताते हैं। हमारे पास एक फॉर्मेट है जिसको हम लोगों ने अभी अपने साइड में हमारा फर्नेस का राफ्ट था जिसका, जिसकी क्वांटिटी 2000 क्यूबिक मीटर थी, उसको हम लोगों ने विद इन 26 आवर्स में कंप्लीट किया है। तो हम अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहते हैं ताकि जो भी दोस्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनके साइड में कभी भी पोर मतलब मास कंक्रीट आती है तो वो उन चीज़ों को ध्यान रखेंगे तो 100% वो टाइम और क्वालिटी के साथ अपना मास कंक्रीट को कंप्लीट करेंगे। तो दोस्तों आइए हम आपको pour plan के बारे में बताते हैं। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा pour plan का फॉर्मेट था। कंक्रीट करने से पहले हम लोगों ने अपने इंजीनियर, सुपरवाइजर, ड्राइवर्स जो भी आदमी थे उन लोगों से इंटरनल सारा मीटिंग करके और हर एक की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके बारे में बता दिए, ठीक है। तो ये हमारा pour plan हो गया। pour plan में जैसे आप देख सकते हैं ऑलरेडी सारा डिटेल्स दिया हुआ है। हमारा जो कंक्रीट क्वांटिटी थी ये 2000 क्यूबिक मीटर में थी। हम लोगों को जो स्लम्प रिक्वायरमेंट था वो अपना एम फोर्टी, मतलब एक सौ चालीस एम एम का रिक्वायरमेंट था, ठीक है। हमारा मिक्स डिज़ाइन जो थी वो थी एम थर्टी ग्रेड का हमारा मिक्स डिज़ाइन था राफ्ट में, और हम लोगों ने किससे कंक्रीट किया है, बूम प्लेसर से, ठीक है। हमारे पास ऑलरेडी दो बूम प्ले, दो बूम प्लेसर हम लोगों ने यूज़ किया और एक बूम प्लेसर हम लोग स्टैंड बाई में रखे थे। तो दोस्तों जैसे कि ये फॉर्मेट है, हम इस फॉर्मेट के बारे में आपको बताना चाहते हैं। सबसे पहला हमारा शिफ्ट ए शिफ्ट बी यानी डे और नाइट। हम लोगों ने दो शिफ्ट में टीम को रखा बारह-बारह घंटे के लिए। तो शिफ्ट एक में हम लोगों ने ऑलरेडी अलग-अलग इंचार्ज रखे, ठीक है। दोनों शिफ्ट के लिए अलग-अलग इंचार्ज थे। इंजीनियर जो भी हमारे रिक्वायरमेंट थे, चार इंजीनियर पांच इंजीनियर, वो आपको डिसाइड करना है आपके कंक्रीट के अकॉर्डिंग कितने इंजीनियर डे में रखना है, कितने इंजीनियर नाइट में रखना है और उनकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। उसके साथ साथ सुपरवाइजर जो है डे में कितने रहेंगे, नाइट में कितने रहेंगे और आपको उनकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है और किस बंदे को क्या देखना है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद मेन पावर, जैसे मेन पावर का डिटेल्स ऑलरेडी हमने दिया है। हमारे राफ्ट में पॉकेट्स और हमारे इंसर्ट प्लेट्स थे, उसके लिए carpenter, fitter, welder, gas cutter, आप देख सकते हैं mason, unskilled labour. Unskilled labour इसमें ज़्यादा नहीं लगती दोस्तों, क्योंकि बूम प्लेसर में जहां हमको जरूरत पड़ती है, जिस लोकेशन में हमको, जैसे सपोज that ये हमारा राफ्ट है, हमको यहां जरूरत पड़ी, जहां भी जरूरत पड़ती है वहां पे हम उसके बूम से ऑलरेडी इजीली वे में कर लेते हैं। इसलिए हम यदि बूम प्लेसर का यूज़ करते हैं तो वहाँ पे मेन पावर थोड़ा सा कम लगती है। अदर जैसे कंक्रीट पंप या किसी अदर से करते हैं तो उसमें थोड़ा main power compare the boom placer में ज़्यादा लगती है अदर्स में, ठीक है, और इसमें बूम प्लेसर में कम लगती है, इसलिए मेन पावर यहाँ पे अनस्किल्ड मेन पावर कम, लेकिन मेशन हमारा राफ्ट बड़ा है, इसके फिनिशिंग के लिए मेशन की रिक्वायरमेंट ज़्यादा थी। तो इस प्रकार से ये हमारा मेन पावर का डिटेल हो गया। मेन पावर के डिटेल्स के बाद हमारे इक्कीस इक्विपमेंट्स जो हमारे हैं क्या क्या लगेंगे, कितने बैचिंग प्लांट है, कितना मिलर लगेगा, ठीक है, बाइवेटर कितना लगेगा, निडल कितना लगेगा। तो जैसे आप देख सकते हैं हम लोगों ने ट्वेंटी बाइवेटर को, बाइवेटर जो हम लोग रखे थे अपने साइड में, ठीक है, और इसमें से 25 में से 5 हमारे जो हैं, हम लोगों ने 5 बाइवेटर स्टैंड बाई रखा था। हम लोगों ने निडल आप देख सकते हैं 25 निडल हमारा 60 एम mm का था और 40 का भी निडल हम लोग रखे थे इमरजेंसी के लिए, ठीक है। बूम प्लेसर जो हमारा है ये हम लोगों ने 2 नंबर यूज़ किए, ठीक है, और एक नंबर हम लोगों का स्टैंड बाई था। लाइट अरेंजमेंट की यदि हम बात करते हैं दोस्तों तो हमारा नॉर्मल लाइट तो था ही, साथ में हमने दो डीजी सेट रेंट बेसिस में मंगाए थे ताकि कोई प्रॉब्लम आए तो हम उसको रुकने ना दे, कंक्रीट हमारी चलती रहे। इसके लिए हम लोगों ने बाहर से रेंट बेसिस में दो डीजी सेट मंगाए थे। डिवाटरिंग पंप का ऑलरेडी अरेंजमेंट था, हमारे नियर अबाउट आठ से नौ डिवाटरिंग पंप कंटिन्यू चल रहे थे, क्योंकि जो हमारा कट ऑफ लेवल था वो माइनस फाइव पॉइंट फाइव पे था, ठीक है। तो हम लोगों ने ऑलरेडी से eight to nine dewatering pump थे और चार डिवाटरिंग पंप हम लोगों स्टैंड बाई में रखे हुए थे, ठीक है दोस्तों। इस प्रकार से अब दोस्तों ये रॉ मटेरियल का, रॉ मटेरियल का जो चीज हम बात आपको कर रहे हैं, रॉ मटेरियल जैसे कि हमारे पास एक मिक्स डिजाइन का कॉपी है, ठीक है। यदि हम रॉ मटेरियल की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं पर क्यूबिक मीटर में, ये केजी पर क्यूबिक मीटर में आपका डाटा दिया हुआ है। वाटर को आप देखेंगे तो 172.2 है, सीमेंट की बात करें तो 410 है, ठीक है, 410 है। सैंड की बात करते हैं तो 705.6 है। ये क्या है, ये पर क्यूबिक मीटर में है। ये हो गया हमारा 20 का, ये 10 का, ये हमारा एड मिक्सचर हो गया, ये आपका पर क्यूबिक मीटर के हिसाब से हो गया, ठीक है दोस्तों। यहीं पे आपका जो भी मास कंक्रीट है, सपोज दैट वो 2000 क्यूबिक मीटर का है या फिर 1000 का है या उससे ज्यादा का है, उसके अकॉर्डिंग आपको हमेशा 10% ही मंगाना है। क्या करना है, 10% 15% मटेरियल, रॉ मटेरियल को आप एक्स्ट्रा ही मंगा के रखिए ताकि मटेरियल को लेके कुछ प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, हमको कभी भी मास कंक्रीट करने से पहले अपने टीम के साथ एक इंटरनल मीटिंग बहुत जरूरी है और हर एक इंजीनियर और सुपरवाइजर को उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझाना। पोरिंग में कौन रहेगा, मिलर को देखेगा, रास्ता को, रास्ता को कौन देखेगा, मेंटेनेंस के लिए मिलर का जो है वो कौन रहेगा, शिफ्ट चेंजिंग के टाइम में कौन आदमी लेबर को लाएगा, लेबर को ले जाएगा। तो ये सब चीजें क्या है, मीटिंग में ऑलरेडी हम लोग एक प्लान बनाते हैं। प्लान बनाने के बाद मीटिंग में जब हमारी इंटरनल मीटिंग होती है तो उसमें ये चीजों को बता दिया जाता है। एक हमारा जो ग्रुप होता है उस ग्रुप में इसको सर्कुलेट कर दिया जाता है कि किस आदमी की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ताकि पोरिंग के टाइम में हमें ऐसी कोई प्रॉब्लम्स ना आए। दूसरा दोस्तों, हमारे बैचिंग प्लांट, जैसे कि हमने अपने पोर में चार बैचिंग प्लांट का यूज किया, चारों बैचिंग प्लांट का मेंटेनेंस प्लस यदि कैलिब्रेशन डेट है एक्सपायर हो गई तो उसको कैलिब्रेशन करना है, और नहीं है तो उसका मेंटेनेंस हमको 100% करना है। तो हम और चार बैचिंग प्लांट जो हम लोगों ने यूज किया और एक बैचिंग प्लांट हम लोगों ने आउटसाइड में आरएमसी वाला है, आरएमसी से भी हम लोग बात करके और अपने कुछ जो हमारे साइड में एड मिक्सचर लगता है उसको हम लोगों ने वहां जाके शिफ्ट करके रखा था कि इमरजेंसी में यदि हमारा कोई भी प्लांट ब्रेकडाउन होता है तो हम बंद ना करके वहां से कंक्रीट स्टार्ट कर देंगे। तो ये क्या है, स्टैंड बाई हम लोगों ने बाहर भी बात करके रखा था, बूम रखा था, और इनके साथ साथ एक मैकेनिकल की टीम मेंटेनेंस के लिए डे और नाइट में, सपोज that हमारा कोई मिलर पंचर हो गया, कहीं मतलब कुछ भी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, प्रॉब्लम बता के नहीं आती कौन सी आएगी, बट उसके लिए ऑलरेडी हम लोगों ने एक टीम फिक्स करके रखा था। और इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज जो है वो है रोड, रोड, लाइट, सेफ्टी, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीजें हैं। तो हमने रोड में पार्टिकुलर एक इंजीनियर और दो दो सुपरवाइजर को हम लोगों ने रोड के लिए शिफ्ट करके रखा था उनकी, क्योंकि क्या होता है कंस्ट्रक्शन साइड में रोड जो होती है उसमें कहीं ऊंचा नीचा या गड्ढा आ जाता है, तो उसको हम लोगों ने पहले प्रॉपर तरीके से क्लियर करके, रोलिंग करके, जेसीबी पुकलैंड से बराबर करके उसको रेडी किया। और मिलर के आने जाने के सारे ड्राइवरों को हम लोगों ने कंफर्म कर दिया कि कौन सी गाड़ी किधर से आएगी जाएगी। तो इस प्रकार जब भी आप मास कंक्रीट करते हैं, मास कंक्रीट करने से पहले यदि आप ये पूरा प्लान आप अपने आदमियों के साथ 100% शेयर करते हैं और आदमियों की रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में बताते हैं, तो आप कभी भी अपने साइड में इस प्रकार से बड़ा पोर का आप प्लान करते हैं, वो पोर आपके टाइम लिमिट जो आपने टाइम फिक्स किया है उसके अकॉर्डिंग आपका वो पोर जो है एकदम टाइम से, क्वालिटी के साथ और सेफ्टी के साथ कंप्लीट होगा। दोस्तों मैं हम आपको बताना चाहते हैं, जैसे कि हमने अपना जो 2000 क्यूबिक मीटर का कंक्रीट किए उसके लिए हम लोगों ने चार बैचिंग प्लांट यूज किया, ठीक है। चार बैचिंग प्लांट में हमारा जो बैचिंग प्लांट थे ये सीपी थर्टी के थे। क्या है सीपी थर्टी, यानी इनकी जो कैपेसिटी थी पर आवर वो थी थर्टी क्यूबिक मीटर, लेकिन हम लोगों ने एवरेज कितना पकड़ा, पच्चीस, पच्चीस गुणे चार, यानी हमारा हंड्रेड क्यूबिक मीटर प्रोडक्शन एक घंटे में होगा। इसीलिए हम लोगों को लगभग यदि हम प्रोडक्शन की बात करते हैं तो ये देखिए 2000 हमको कितना 20 घंटे में ही हो रहा था, लेकिन हम लोगों ने चार घंटे जो प्लान किया था उसके अकॉर्डिंग हम लोगों ने चार घंटे एक्स्ट्रा ही लेके चले। क्यों? क्योंकि हमारा शिफ्ट चेंज होगा और मैं थोड़ा बहुत बीच में और भी कुछ ऐसा इश्यूज आ सकता है। इसके लिए हम लोगों ने एकदम जीरो जीरो टाइम ना लेके हम लोगों ने उसको 24 घंटे का फिक्स किया और 24 घंटे की जगह जो हम लोगों ने 24 आवर्स का टारगेट लेके चले थे, उस जगह पे हम लोगों ने 26 आवर में विथ सेफ्टी, क्वालिटी और टाइम के साथ कंक्रीट को एकदम 100% कंप्लीट किया और हमारे साइड में कुछ भी प्रॉब्लम्स नहीं आई, एकदम स्मूथली कंक्रीट को हम लोगों ने खत्म किया। तो दोस्तों, जैसे कि अभी हमने आपको pour plan और क्या-क्या चीज़ों को ध्यान देना इसके बारे में बताए हैं। तो जो भी दोस्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, यदि आप कभी भी आपके साइड में मास कंक्रीट आता है तो आप एक pour plan बनाइए, अपने इंजीनियर्स, अपने सुपरवाइजर्स, अपने ऑपरेटर्स के साथ एक ज्वाइंट मीटिंग करिए, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को बताइए और एक टारगेट फिक्स करिए। और आप इन चीज़ों को ध्यान देके यदि आप अपने साइड में मास कंक्रीट का pour plan बनाते हैं तो आप 100% अपने टारगेट को अचीव करेंगे सेफ्टी एंड क्वालिटी के साथ, लेकिन इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए। तो दोस्तों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी यदि आप लोगों को अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और ये इन्फॉर्मेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, ताकि इस प्रकार की जो भी मास कंक्रीट करें आप सेफ्टी, क्वालिटी और टाइम तीनों चीज का ध्यान रखते हुए आप अपने गोल को, अपने टारगेट को अचीव करें। यही हमारी आप लोगों से अपील है, इन चीजों को ध्यान रख के मास कंक्रीट अपने साइड में इसी प्रकार करिए। Thank you दोस्तों।